एपिसोड की शुरुआत में दिखाते हैं कि किंसु टेंथ फ्लोर पर होता है और वहाँ का इविल स्पिरिट की कमी होने लगी होती है, लेकिन तभी उसका सोल अपने पावर का यूज करके वहाँ पर जितना भी इविल स्पिरिट मौजूद होता है उन सबको अपने तरफ अट्रैक्ट कर लेता है। उतने सारे इविल स्पिरिट को देखकर वो दोनों फिर से शुरू हो जाते हैं और उन सभी लोगों को खत्म करके अपना पावर बढ़ाने लगते हैं। और किंसु का फ्लेश का पावर बढ़कर दो ड्रैगन का पावर हो गया होता है और तभी वहाँ पर एक बहुत ही बड़ा स्पिरिट आ जाता है और वो इस फ्लोर का बॉस होता है। उसे देखकर किंसु उस पर हमला कर देता है, लेकिन उसे कुछ भी नहीं होता है, इसलिए वो अपने स्पीयर का यूज करके एक ही बार में उसका दो टुकड़ा करके उसे खत्म कर देता है, जिससे किंसु का पावर बढ़ के तीन ड्रैगन का पावर हो जाता है। इसके बाद ट्वेल्थ फ्लोर का सीन दिखाया जाता है जहां पर फोर्थ होता है और वो काफी ज्यादा थक गया होता है और अब वो कंटिन्यू करने का हालात में बिल्कुल भी नहीं लग रहा होता है और वो इविल एनर्जी को रजिस्ट भी नहीं कर पा रहा होता है। और वहां पर और भी ज्यादा इविल स्पिरिट आ जाते हैं जिससे लड़ने का उसके पास बिल्कुल भी ताकत नहीं बचा होता है। लेकिन तभी वहां पर किंसु आकर उसे खत्म कर देता है, जिसे देखकर फोर्थ थोड़ा सा चौंक गया होता है और किंसु देखते ही देखते एक ही बार में काफी सारे इविल स्पिरिट को खत्म कर देता है, जिससे कि फोर्थ सिर्फ देखते ही रह जाता है। तभी किंसु उससे कहता है कि मैं आगे जा रहा हूँ, ये बोलकर वो आगे बढ़ जाता है। इसके कुछ देर बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर किंसु ट्वेल्थ फ्लोर के सभी स्पिरिट को खत्म कर देता है, जिससे उसका पावर बढ़ के ग्यारह ड्रैगन तक पहुंच गया होता है। इसके बाद थर्टीन फ्लोर को दिखाते हैं जहाँ पर नाइन्थ होती है और खुद से कह रहे होते हैं कि हालांकि यहाँ तक आना ही मेरा लिमिट है, लेकिन मैंने पांच ड्रैगन के पावर को ऑब्टेन कर लिया है। अगर फिजिकल पावर की बात करूँ तो मुझे नहीं लगता है कि किंसु मुझे हरा पाएगा। तभी वहां पर किंसु आ भी जाता है। उसे देखकर वो कहते हैं कि मुझे तुम्हारा इंतजार था, मैं तुम्हें चैलेंज करती हूँ। ये बोलकर वो उस पर हमला करने जाती है। ये देखकर वो कहता तो ठीक है, मैं तुम्हारी इस इच्छा को भी पूरा कर देता हूँ। ये बोलकर वो भी अटैक करता है, जिससे वो काफी दूर फेंका जाती है। ये देखकर वो काफी ज्यादा हैरान हो जाती है और कहती है कि ये तो लगभग दस ड्रैगन पावर के फोर्स के बराबर है, आखिर इतना कम टाइम में तुम इतना ज्यादा ग्रो कैसे हो गए। तभी किंसु उसके पास आकर कहता तुम मेरे चुंगल से निकलना चाहती हो, सॉरी बट ऐसा नहीं हो सकता है, इस लाइफ में तो तुम मेरी मेड बनकर ही रहोगी। ये बोलकर वो आगे बढ़ जाता है। वहीं पर ये देखकर वो खुद से कह रही होती है कि क्या हमारे बीच का गैप सच में इतना ज्यादा बड़ा है। इसके बाद ट्वेल्थ और सेवनटीन्थ को दिखाते हैं जहाँ पर वो लोग पिट रहे होते हैं और वहाँ के इविल स्पिरिट को वो लोग बिल्कुल भी हरा नहीं पा रहे होते हैं। लेकिन तभी वहाँ पर किंसु आकर उन इविल स्पिरिट को खत्म कर देता है। उसे देखकर वो दोनों थोड़े से चौंक जाते हैं। किंसु उन लोगों को खुद को फॉलो करने के लिए कहता है। ये बोलकर वो वहाँ मौजूद सभी इविल स्पिरिट को खत्म कर देता है और इसके बाद अगले फ्लोर पर जाने लगता है। वहीं अगले फ्लोर पर सिक्स Son Of God और मियर को दिखाते हैं जहाँ पर वो लोग इविल स्पिरिट को खत्म कर रहे होते हैं। लेकिन तभी अचानक वहाँ पर जितना भी इविल स्पिरिट मौजूद होता है वो सभी लोग एक दूसरे जगह पर चले जाते हैं। ये देखकर सिक्स थोड़ा सा चौंक गया होता है कि अचानक ये क्या हो गया कि वो सभी के सभी लोग यहाँ से चले गए। वो कहते हैं कि ये तो काफी ज्यादा अनयूजुअल है, लगता है कि कुछ गड़बड़ है, इसलिए वो लोग जाकर चेक करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि वो सभी के सभी एटीन Son Of God की तरफ अट्रैक्ट हो गए हैं, जिन्हें कि किंसु काफी आराम से खत्म कर देता है।
ये देखकर सिक्स Son Of God काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और वो कहता है कि जरूर उसके पास कोई सीक्रेट होगा, उसी के कारण वो सभी लोग उसके तरफ चले गए हैं और उससे फाइट करने के बारे में कहता है। लेकिन वो उसे रोकते हुए कहते हैं कभी नहीं, अगले फ्लोर पर चलकर अपना पावर बढ़ाते हैं। सिक्स उसके बात को मानकर आगे बढ़ जाता है। वहीं पर किंसु उन सभी इविल स्पिरिट को मारकर उनका पावर अब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे उसका फ्लेश का पावर बढ़कर 23 ड्रैगन के पावर के जितना बराबर हो गया होता है। इसके बाद बाहर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कुछ लोग बाहर निकल जाते हैं और आपस में बातें बातें कर रहे होते हैं कि तुम कितना फ्लोर तक पहुंचे थे। तभी वो लोग देखते हैं कि युवा सेट का दो Son Of God फिफ्टींथ और सिक्सटीन फ्लोर पर है। एक कह रहा होता है कि पता नहीं कौन वो बंदा होगा जो कि 18th floor पर जाएगा। ऐसा कहा जाता है कि 18th floor पर एक बहुत ही बड़ा सीक्रेट है और वहां पर एक बहुत ही बड़ा मौका भी छुपा हुआ है। वहीं पर जे देखकर लिन कह रहा होता है कि किंसु फिफ्टीन फ्लोर पर पहुंच गया है और काफी सारे लोग बाहर भी निकल गए हैं, लेकिन अभी तक प्रिजन किंग ने कोई एक्शन क्यों नहीं लिया है? क्या होगा अगर किंसु बाहर आ जाता है तो? उसके फादर कहते हैं कि 18th floor बाकी फ्लोर से काफी ज्यादा डिफिकल्ट है और वहाँ के इविल एनर्जी और भी ज्यादा खतरनाक है और वैसे भी कोई भी इस केव में अपना कल्टीवेशन का यूज नहीं कर सकते हैं, सिर्फ अपना फ्लेश का पावर का यूज कर सकते हैं। अब जबकि प्रिजन किंग किंसु में इंटरेस्टेड है तो वो उसे ऐसे जाने ही नहीं देंगे। तुम ज्यादा चिंता मत करो, माना कि प्रिजन किंग का असली बॉडी अभी यहाँ पर मौजूद नहीं है, लेकिन फिर भी वो उसे जाने नहीं देंगे। वहीं पर फिफ्टीन फ्लोर पर सिक्स Son Of God को दिखाते हैं जो कि इविल स्पिरिट को मार रहा होता है और कुछ को मारने के बाद ही सभी स्पिरिट किंसु की तरफ अपने आप ही अट्रैक्ट हो जाते हैं। ये देखकर सिक्स का दिमाग काफी ज्यादा खराब होने लगता है, लेकिन तभी वो उसे शांत करते हुए कहती है कि टाइम और फेट ये दोनों हम बदल नहीं सकते हैं। आज 18 Son Of God का लक काफी ज्यादा अच्छा है जिससे कि कोई भी मैच नहीं कर पा रहा है। अगर आप 18 Son Of God को हैरान करना चाहते हैं तो सिर्फ अपना ताकत बढ़ाने पर ध्यान दीजिए। इसलिए वो लोग अगले फ्लोर पर चले जाते हैं। वहीं पर किंसु लोगों को दिखाते हैं जहाँ पर सेवनटीन और ट्वेल्थ आगे बढ़ नहीं पा रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि लगता है कि आपका मदद के बाद भी हम लोग आगे नहीं बढ़ सकते हैं, इसलिए वो लोग वापस चले जाते हैं। इसके बाद किंसु को दिखाते हैं जो कि सोलहवें फ्लोर पर जाता है, लेकिन वो देखता है कि वहां पर एक भी इविल स्पिरिट होता ही नहीं है, जिसे देखकर वो काफी ज्यादा हैरान हो जाता है कि आखिर यहाँ पर एक भी इविल स्पिरिट क्यों नहीं है। तभी किंसु पर पत्थरों से हमला किया जाने लगा होता है। किंसु उस अटैक से खुद को बचाता है। उन पत्थरों का पावर लगभग दस ड्रैगन के पावर के जितना बराबर होता है, जिसे कि कोई भी आम कल्टीवेटर पार नहीं कर सकता है। लेकिन किंसु के पास थर्टी फाइव ड्रैगन का पावर होता है, इसलिए वो उन्हें आसानी से पार करने लगता है। इसके कुछ देर बाद का सीन दिखाया जाता है जहां पर इस बार बहुत ही बड़े बड़े पत्थर होते हैं और उसका power at least thirty five dragon के जितना होता है, लेकिन तभी उसका सुप्रीम बोन उसके पावर को बूस्ट कर देता है, जिससे कुछ टाइम के लिए किंसु का पावर बढ़ के पचास ड्रैगन के जितना हो गया होता है, जिससे वो आसानी से उन पत्थरों को भी खत्म कर देता है। और तभी वहां पर एक सीढ़ी आ जाती है। ये देखकर वो कहता है तो क्या इसका मतलब मैंने इसे पार कर लिया है? और लास्ट का तीन फ्लोर ही सबसे ज्यादा मुश्किल होने वाला है। वहीं पर बाहर में दिखाते हैं जहाँ का किलिन का यंग मास्टर और फिनिक्स दोनों बाहर आ जाते हैं और वो बाहर आते ही अपना काफी ज्यादा तारीफ करने लगा होता है कि फाइनली मैं बाहर आ ही गया। मैं सोलहवें फ्लोर तक गया था और मेरा फ्लेश का पावर अठारह ड्रैगन का पावर जितना बढ़ गया है। मुझे बताओ क्या यहाँ पर कोई है जो कि ऐसा कुछ कर सकता है? फिनिक्स कहती है कि मुझे कहना पड़ेगा कि लास्ट का तीन फ्लोर ही असली टेस्ट है और मैं सोलहवें फ्लोर पर ही हार गई थी। मेरे हिसाब से सिक्सटीन फ्लोर को पार करने के लिए एटलीस्ट पचास ड्रैगन पावर की जरूरत पड़ेगी, जो कि मेरे हिसाब से कोई कर ही नहीं पाएगा। तभी क्लिन का यंग मास्टर चिल्लाकर बोलने लगा होता है कि एटीन Son Of God कहाँ पर है और वैसे भी युवा का लूजर कहाँ पर भाग गए हैं। मुझे तो शक है कि वो लोग लास्ट के तीन लेजेंडरी फ्लोर को देख भी नहीं पाए होंगे। तभी ट्वेल्थ उससे कहते हैं कि इसमें इतना फनी क्या है, एटीन Son Of God अभी तक बाहर नहीं आए हैं। ये सुनकर वो काफी ज्यादा चौंक जाता है और कहता है क्या अभी तक वो बाहर नहीं आया है। तभी वो लोग रैंकिंग टेबल को देखते हैं जिसमें दिखाते हैं कि दो लोग सोलहवें फ्लोर पर है और एक बंदा सत्रह फ्लोर पर पहुंच गया है। ये देखकर वो सभी लोग काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं और बातें करने लगे होते हैं कि अभी सिक्स और एटीन Son Of God बाहर नहीं निकला है, कहीं इसका मतलब एटीन Son Of God तो वही नहीं है ना जो सत्रह फ्लोर पर पहुंच गया होगा। ये सब सुनकर यंग मास्टर काफी ज्यादा हैरानी से चिल्लाकर कह रहा होता है कि क्या सच में एटीन Son Of God अभी तक बाहर नहीं निकला है, आखिर ये कैसे हो सकता है। तभी वहां पर मेयर और सिक्स Son Of God बाहर आ जाते हैं और जाकर रैंकिंग देखने लगते हैं। उन्हें देखकर वो सभी लोग कहने लगे होते हैं कि फाइनली सिक्स बाहर आ ही गया, इसका मतलब ये कंफर्म हो गया है कि एटीन Son Of God ही है जो कि सत्रह फ्लोर पर चला गया है। ये देखकर फिनिक्स भी काफी ज्यादा हैरानी से कहती है कि क्या किंसु सच में इतना ज्यादा स्ट्रांग है। और सभी लोग उसी के बारे में बातें करने लगे होते हैं कि क्या तुम्हें लगता है कि वो सेवनटीन फ्लोर को पार करके कोई नया रिकॉर्ड बना पाएगा। दूसरा कहता है कि लास्ट का तीन फ्लोर काफी ज्यादा मुश्किल है और मुझे लगता है कि एटीन Son Of God खुद को काफी ज्यादा फोर्स कर रहा है, इसलिए मुझे नहीं लगता कि वो उसे पार कर पाएगा। वहीं पर यह देखकर लिन काफी ज्यादा खुश हो रहा होता है। वहीं पर सेवनटीन फ्लोर को दिखाते हैं जहां पर एक बहुत ही बड़ा सोर्ड होता है और जैसे ही किंसु वहां पर जाता है वो उस पर हमला कर देता है और वो एक सोल अटैक होता है। पिछला लेवल फ्लेश पावर का टेस्ट था और ये वाला फ्लोर सोल पावर का टेस्ट होता है। तभी वो सोर्ड दोबारा से किंसु पर अटैक करने जाता है, लेकिन तभी उसका सोल सिल्क वॉर्म निकल कर उसे खाने की कोशिश करता है, लेकिन उस सोर्ड का सोल पावर इतना ज्यादा हाई होता है कि वो उसे बिल्कुल भी खा नहीं पाता है और वो सोर्ड ही उसे खाने पीने पर दे देता है। किंसु उसके अटैक से बचने के लिए अपना गॉड बॉडी आर्मर को एक्टिवेट कर लेता है और उसके अटैक को रेजिस्ट करने की कोशिश करने लगता है, लेकिन उसका भी कोई भी फायदा नहीं हो रहा होता है क्योंकि उस सोर्ड का अटैक उसे काफी ज्यादा मेंटली टॉर्चर करने लगे होती है, जिससे उसका फिफ्टी परसेंट हिस्सा जम गया होता है और फिफ्टी परसेंट हिस्सा जल रहा होता है और उसका पेन काफी ज्यादा एक्सट्रीम होता है जिससे कि कोई भी आम कल्टीवेटर सह नहीं सकता है। तभी उसका दूसरा इंसानी आकार का कॉन्शियसनेस बाहर निकलता है और उसका हेल्प करने लगता है, जिससे उसे काफी ज्यादा आराम मिलती है। और तभी उसका सोल सिल्क उस पर अटैक करके उस सोर्ड को तोड़ने में कामयाब हो जाता है और जैसे ही वो उसे तोड़ता है वो सोर्ड एक सोल क्रिस्टल में बदल जाती है। सोल क्रिस्टल एक लेजेंडरी ट्रेजर होता है जो कि सोल के ग्रोथ को प्रमोट कर सकता है। ये एक काफी ज्यादा रेयर आइटम होता है जिसे कि सिर्फ ग्रेट एम्परर ही ऑब्टेन करने में कामयाब हो पाए थे। किंसु उसे रख लेता है और अपने सोल को उसे धीरे धीरे खाने के लिए दे देता है और तीसरा ट्रांसफॉर्मेशन कंप्लीट करने को उम्मीद करने लगता है। तभी आखिरी फ्लोर का दरवाजा खुल जाता है और वो वहां पर जाने लगता है। वहीं पर बाहर में सभी लोग बातें कर रहे होते हैं कि एटीन Son Of God कब से सत्रहवें फ्लोर पर है, सेवनटीन फ्लोर ही एक मिरेकल है, अगर वो एटीन फ्लोर में एंटर कर जाता है तो मैं उसे अपना आइडल बना लूंगा। ये सब सुनकर यंग मास्टर का दिमाग काफी ज्यादा खराब हो रहा होता है और वो चिल्ला रहा होता है कि मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं है कि किंजू एटीन फ्लोर में एंटर कर पाएगा। लेकिन तभी रैंकिंग टेबल में दिखाते हैं जहां पर वो एटीन फ्लोर में पहुंच गया होता है। ये देखकर तो उस यंग मास्टर के बोलती ही बंद हो जाती है और सभी लोग कहने लगे होते हैं कि वो तो सच में एटीन फ्लोर में एंटर कर गया। आज हमें एटीन Son Of God का अठारहवें फ्लोर में एंटर करने का भाग्य प्राप्त हुआ है। ये वाला ट्रिप तो सच में काफी ज्यादा वर्थ it रहा। वहीं पर लिन कह रहा होता है कि वो एटीन फ्लोर में एंटर कर गया है, अब तो उसे मरना ही पड़ेगा। उसके फादर कहते हैं कि तुम ज्यादा चिंता मत करो, एटीन फ्लोर डेमोनिक रीलम है जिसमें कोई भी सर्वाइव नहीं कर सकता है।
वहीं पर 18th floor को दिखाते हैं जहाँ पर किंसो होता है, लेकिन वहाँ पर कोई भी खतरा नहीं होता है और सिस्टम साइन इन कंप्लीट करने का भी कोई नोटिफिकेशन नहीं दिया होता है। और जैसे वो एक कदम आगे बढ़ता है कि तभी वहाँ पर एक बहुत ही बड़ा पत्थर आ जाता है और उसके ऊपर एक ब्रोंज फ्रेगमेंट होता है। किंसो समझ जाता है कि वहाँ पर जाने के बाद ही साइन इन कंप्लीट होगा। तभी वहाँ पर एक डीमन किंसो का वेलकम करते हुए आता है। उसे देखकर किंसो कहता है कि तुमसे ब्लड शैडो की स्मेल आ रही है, लेकिन ब्लड शैडो के पास तो कोई फिजिकल बॉडी नहीं था, लगता है कि तुम उसका इनहांस वर्जन हो, तुम तो मेरे सोल के लिए एक बहुत ही अच्छा टॉनिक होने वाले हो। वो कहता है कि तुम्हारे पास सच में काफी ज्यादा हिम्मत है कि तुम मुझे अभी भी खाने के बारे में सोच रहे हो, मैं भी तुम्हारे बारे में बिल्कुल सेम ही सोच रहा था क्योंकि मुझे तुम्हारी स्किन चाहिए। ये सुनकर किंसु कहता है कि तुम काफी ज्यादा नॉलेजेबल हो जो कि मेरे फॉरबिडन सुप्रीम बोन के बारे में जानते हो। इतना बोलकर वो उससे पूछता है कौन हो तुम और तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, क्या तुम ही वो डीमन हो जो कि ब्लड शैडो को रिलीज करके लोगों को मरवाते हो। और यही पूछने के साथ यहीं पर इस एपिसोड की एंडिंग हो जाती है। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कमेंट शेयर के साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ गुड डे।